So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Indian Geography के चैप्टर नंबर फाइव के बारे में। इससे पहले चैप्टर नंबर वन, टू, थ्री, फोर और फाइव, फोर सॉरी फोर तक लेक्चर आ चुके हैं UPSC Library के यूट्यूब चैनल पर, तो आप उनको देख सकते हैं। और ये चैप्टर है नंबर फाइव, जिसका नाम है natural vegetation and wild life. So इस चैप्टर में हम देखेंगे नेचुरल वेजिटेशन के बारे में प्लस वाइल्ड लाइफ के बारे में। देन इसके अलावा हम देखेंगे फॉरेस्ट के बारे में और टाइप ऑफ फॉरेस्ट भी इसमें देखेंगे, प्लस वाइल्ड लाइफ के बारे में देखेंगे चैप्टर में। सो बने रहिए इस चैप्टर में। सो चैप्टर का नाम है chapter number five, natural vegetation and wild life. अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप UPSC Library को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे, नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। सो इंट्रोडक्शन में देखते हैं। सो इंट्रोडक्शन में ये है कि जो हमारी जो कंट्री जो इंडिया है ना, वो one of the twelve mega biodiversity होती है, उनमें से एक है हमारी कंट्री, उनमें से आती है। मतलब पूरे वर्ल्ड में ट्वेल्व मेगा बायोडाइवर्सिटी है, तो उनमें से हमारी कंट्री एक है। ये इस पॉइंट को आप याद रखना। देन इसके बाद with about forty seven thousand plant species, मतलब जो फोर्टी सेवन थाउजेंड प्लांट स्पीसीज हैं वो इंडिया में आती हैं और इस, इसी बेसिस पर उनका इंडिया का क्या प्लेस है, टेंथ प्लेस है उस बेसिस पर in the world, and fourth है एशिया में, मतलब टेंथ में है वर्ल्ड में और फोर्थ है, फोर्थ है एशिया में। तो इस चीज़ को आप याद रखना। Then there about fifteen thousand flowering plants in India, मतलब इंडिया में टोटल फिफ्टीन थाउजेंड फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, इन विच जो कि अकाउंट करता है पूरे वर्ल्ड का छः परसेंट, मतलब पूरे छः परसेंट पूरे वर्ल्ड का इंडिया में है। Then world's total number of the flowering plants. Then the country has many non flowering plants भी हैं इन कंट्रीज में, लाइक इंडिया में लाइक फर्म्स हो गया, देन एल्गी हो गया, फंगी, तो ये नॉन फ्लावरिंग प्लांट है, प्लांट्स हैं, तो इन चीज़ को याद रखना। देन इसके अलावा India is also approximate ninety thousand species of animals, मतलब इंडिया में नाइन्टी थाउजेंड के अलावा, मतलब नाइन्टी थाउजेंड से ज़्यादा एनिमल की स्पीसीज हैं, उसमें एनिमल के अलावा कुछ वेराइटीज़ भी स्पीसीज फिशेज की हैं। Then in fresh and marine waters, मतलब वो फ्रेश वाटर में भी हैं और मराइन वाटर्स की भी हैं, तो ये नाइन्टी थाउजेंड अप्रॉक्स इसमें बताई हुई है। देन इसके बाद नेचुरल वेजिटेशन में देखें तो नेचुरल वेजिटेशन को क्या बोला है, सो नेचुरल वेजिटेशन में ये बोला है कि it refer to a plant community which has grown naturally, मतलब नेचुरल, नेचुरल वेजिटेशन वो है जो नेचुरली ग्रो हो रही है without human aid and interference, मतलब इसमें ह्यूमन का कोई भी इंटरफेस ना हो। सो जो नेचुरली ग्रो हो रही है उसको नेचुरल वेजिटेशन बोला गया है। So and has been left undisturbed by the human for a long time. जैसे बिना ह्यूमन इंटरफेस के, बिना ह्यूमन एड के जो वेजिटेशन ग्रो हो रही है उसको नेचुरल वेजिटेशन बोला गया। So this term as a virgin vegetation, मतलब उसको एज ए वर्जिन वेजिटेशन में बोला गया है। Thus cultivated crops and fruits on orchard form part of the vegetation but not a vegetation. मतलब जो कल्टिवेटेड जो क्रॉप होते हैं या फ्रूट्स हो गए, जो ऑर्चर्ड होती है, वो वेजिटेशन का पार्ट तो है बट वो नेचुरल वेजिटेशन नहीं है, बिकॉज वो जिसमें वो ह्यूमंस के द्वारा ग्रो की जाती है, इसी वजह से वो नेचुरल वेजिटेशन है, बस वो वेजिटेशन है। इसमें ये डिफरेंसेस बताया। देन इसके अलावा जो फ्लोरा की जो टर्म है, फ्लोरा फोना होती हैं, तो इसमें भी फ्लोरा फोना के टर्म का एक्सप्लेन बताया कि जो फ्लोरा किनको बोलते हैं, तो फ्लोरा उनको उस चीज़ को डिनोट करते हैं जो प्लांट्स के या पर, उसके पर्टिकुलर के रीजन में आते हैं। सो फ्लोरा मीन्स प्लांट्स और फोना, फोना को उनको बोलते हैं जो एनिमल की स्पीसीज होती हैं। So flora plants and fauna जो एनिमल। सो इस चीज़ का भी अगर इसमें भी कन्फ्यूजन हो रही तो इसी चीज़ से याद रखना, जो फोना में जो एन आता है ना वो एनिमल में भी एन आता है। So N is equal to N, इस चीज़ के याद रखना। फोना मीन्स एनिमल, वो एनिमल को डिनोट कर रहे हैं, और जो फ्लोरा है उसमें फ्लावर से डिनोट कर रहे हैं, और फ्लावर में भी आर आता है और इसमें भी आर है, तो इस चीज़ से आप याद रखना। So the huge diversity of flora and fauna kingdom is due to the following factor. जो, जो इंडिया में जो डाइवर्सिटी है फ्लोरा और फोना की, वो इसमें बताई गई कि आखिर कैसे है। सो, सो अपने इंडिया में जो रिलीफ है, रिलीफ लाइक लैंड माउंटेन्स हो गया, तो उसके बारे में ये बताया गया है। सो द लैंड अफेक्ट्स, जो लैंड के बारे में बताया गया, the land affect the natural vegetation, जो एक तो जो फ्लोरा फोना की जो इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी उसमें बताया गया, तो पहले तो ये जो लैंड है, so land affect the natural vegetation directly and directly, because अगर जहाँ की जो लैंड है तो उसमें जो सॉइल जो होती है वो अलग अलग डिफरेंट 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 वे की होती है, तो वो भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उसको अफेक्ट करती है। So do you expect the same type of vegetation in mountains और plateau and the plain areas और इन ड्राई, मतलब इसमें ये बोला है कि जो वेजिटेशन है वो क्या माउंटेन्स में और प्लेट्यू और प्लेन एरिया में सेम होगी? नहीं ना, तो वही इसमें बताएगा। So the natural of the land land influence the type of vegetation. So जो नेचर जो है लैंड का वो इन्फ्लुएंस करता है वेजिटेशन को। सो इसी वजह से वहाँ अलग अलग टाइप की वेजिटेशन होती है, लाइक माउंटेन्स में किसी अलग तरह की वेजिटेशन होगी, प्लेट्यू में कुछ अलग तरह की वेजिटेशन होगी और प्लेन में कुछ अलग तरह की वेजिटेशन होगी, वहाँ पर फॉरेस्ट अलग होगा। तो यही इसमें चीज़, यही इसी पॉइंट में बताया गया। देन इसके अलावा fertile level is generally devoted to the agriculture, और जो फर्टाइल जो लेवल होता है वो डे-, वो जो किसको डिवोटेड किया जाता है एग्रीकल्चर को। देन द, देन इसके बाद the undulating and the rough terrain are areas where grassland and woodland develop and give shelter to a variety of wildlife. और जो रफ टेरेन जो होता है और जो अंडुलेटिंग टेरेन होता है वो इस एरिया में ग्रासलैंड और जो वुडलैंड होते हैं वो एक तरह का शेल्टर की तरह काम करता है जो वाइल्ड लाइफ के है उसके लिए। सो इसमें ये बताया गया है। देन इसके अलावा अलग पॉइंट फिर है सॉइल आ जाता है, जैसे लैंड हो गया तो सॉइल भी अलग अलग जगह पर अलग अलग किस्म, किस्म की अलग अलग टाइप की होती है। So the soil are also very where, so the soil also very मतलब वेरी करती है over the space. Different type of soils provide basis of different type of vegetation, मतलब जो डिफरेंट टाइप की सॉइल होती है वो डिफरेंट टाइप की, वो डिफरेंट टाइप की वेजिटेशन भी प्रोवाइड करेगी या उसको इन्फ्लुएंस करेगी। So the sandy soil of the desert support the cactus, और जो लाइक इसमें एग्जांपल दे रखे हैं, जो सैंडी सॉइल होती है वो कैक्टस के लिए सपोर्ट करेगी एंड जो थॉर्नी बुशेज है उनके लिए सपोर्ट करेगी। वाइल वेट मार्सी और डेल्टिक सॉइल है वो किसको सपोर्ट करेगी, मैंग्रोव्स को और डेल्टिक वेजिटेशन को। ऐसे ही the hill slope with some depth of the soil have conical tree, और वहाँ जो हिल स्लोप है जहाँ पे माउंटेन से जो हिल है वहाँ पर कॉनिकल ट्री ज़्यादा होंगे। तो अलग अलग टाइप के सोल अलग अलग तरह की वेजिटेशन को सपोर्ट करेगी जो इसमें बताया गया है। देन अब इसके बाद क्लाइमेट में देखते हैं। क्लाइमेट में जो, जो टेम्परेचर है वो भी अफेक्ट करता है। Like the character and extent of the vegetation are mainly determined by the temperature along with humidity and air and precipitation and soil. मतलब इसमें जो वेजिटेशन का जो मेनली जो उस मतलब जो करेक्टरिस्टिक जो है वेजिटेशन की वो डिटरमाइन करता है, मतलब वो कहाँ किस एरिया में कैसे किस एरिया में, लाइक वहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है या ह्यूमिडिटी कैसी है वहाँ की एयर में, या प्रेसिपिटेशन या सॉइल कैसा है। प्रेसिपिटेशन मतलब वहाँ पर बारिश कितनी ज़्यादा है, वहाँ पर वाटर की एबिलिटी है कि नहीं, बिकॉज डेजर्ट एरिया में जो वाटर की एबिलिटी बहुत कम है, तो इसी वजह से वहाँ पर कैक्टस भूसे ज़्यादा ऐसे वेजिटेशन ज़्यादा होती है और वहाँ की सॉइल भी ज़्यादा खास नहीं है। तो इसी चीज़ की वजह से अलग अलग तरह जगह में अलग अलग वेजिटेशन और वहाँ पर टेम्परेचर भी अच्छा रोल प्ले करता है। So on the slopes of the Himalaya and the hills of the peninsula above the height of 915 metre, जो स्लोप है जो हिमालय जिनकी हाइट नाइनटीन नाइन हंड्रेड फिफ्टीन मीटर से अधिक है ये ज़्यादा है। The fall in the temperate temperature affect the types of the vegetation, मतलब जहाँ जगह जहाँ मतलब वह ऐसा एरिया जहाँ पर नाइन फिफ्टीन से मीटर से ज़्यादा हाइट है वहाँ पर टेम्परेचर वो अफेक्ट करता है उस वेजिटेशन को और उसकी ग्रोथ में भी अफेक्ट करता है। सो एंड उसके and changes it from tropical to sub tropical, और वहाँ पर चेंजेस आने लगते हैं tropical to sub tropical temperate में और अल्पाइन वेजिटेशन। तो इन जी एस एस इस तरीके से टेम्परेचर वहाँ पर इफेक्ट करता है। और सो इस चार्ट में आप देखो जहाँ उस तरह की उस मतलब उस जोन में जो वेजिटेशन को बांट दिया गया है वहाँ पर मीन टेम्परेचर दे दिया गया, देन वहाँ पर जो उसमें डिपेंड मतलब उसमें अलग अलग वेजिटेशन को अलग अलग एरिया में डिवाइड कर दिया। सो सो जो टेम्प जो वेजिटेशन टेम्प ट्रॉपिकल में होगी तो उसके लिए सूटेबल टेम्परेचर वहाँ के टेम्परेचर के ना ट्वेंटी फोर डिग्री या उससे ज़्यादा हो सकता है और मीन टेम्परेचर वहाँ का एटीन डिग्री हो सकता है लाइक इन जनवरी के टाइम में। सो वहाँ पर कैसा होगा, नो फ्रॉस्ट होगा, मतलब वहाँ पर टेम्परेचर ठीक है वो वेजिटेशन के लिए, मतलब वहाँ पर वो अलग तरह की ट्रॉपिकल वेजिटेशन होगा। और जहाँ पर जो सब ट्रॉपिकल जो रीजन को जो बांटा गया उस सब ट्रॉपिकल रीजन में कैसा होगा, वहाँ पर टेम्परेचर सत्रह से लेकर चौबीस के बीच में होगा और मीन टेम्परेचर वहाँ का देखा जाए तो दस डिग्री से लेकर अठारह डिग्री टेम्परेचर होगा। और वहाँ पर फ्रॉस्ट इज और वहाँ पर जो फ्रॉस्ट देखी जाएगी वो रेयर होगी, वहाँ इतनी ज़्यादा नहीं होगा। बट लेकिन जहाँ टेम्परेट जो जोन होता है वो टेम्परेचर जोन वहाँ पर टेम्परेचर काफ़ी कम होगा, साल मतलब सात से लेकर सत्रह डिग्री के बीच में होगा। और मीन टेम्परेचर देखा वहाँ पर माइनस वन तक पहुँच जा सकता है और माइनस वन से लेकर माइनस टेन तक। सो वहाँ पर फ्रॉस्ट काफ़ी होगी, लाइक स्नो भी हो सकती है। देन इसके लिए जो अल्पाइन वाले जोन में देखा जाए वहाँ पर सात डिग्री से नीचे टेम्परेचर होगा, मीन एनुअल टेम्परेचर देखा है, और बिलो वन डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होगा मीन टेम्परेचर, और वहाँ पर स्नो तो होगी। सो इसी हिसाब से वहाँ पर ये इन जोन्स को डिवाइड किया गया है। देन इसके अलावा फोटो पीरियड, मतलब जहाँ सनलाइट ज़्यादा होगी, मतलब जहाँ सनलाइट होगी कि नहीं होगी, बिकॉज जहाँ सनलाइट अच्छी होगी तो वहाँ पर वो वेजिटेशन में और ज़्यादा निखर के आएगी और ज़्यादा ज़्यादा होगी। So the variation in the duration of the sunlight at different place is due to the difference in latitude. So जो सनलाइट में जो डिफरेंट प्लेसेस में डिफरेंट अलग अलग तरीके से होगी वो डिपेंड डिफरेंस होगी, लाइक उसमें जहाँ वो किस एल्टीट्यूड पर है, किस एल्टीट्यूड पर है, किस लैटिट्यूड पर है और किस कौन सा भी सीजन चल रहा है। लाइक विंटर सीजन में या जो क्लाउडी सीजन होगा तो वहाँ पर सनलाइट थोड़ी कम आएगी। Then the duration of the day कौन सा है, विंटर में डेज की जो ड्यूरेशन है वो काफ़ी कम हो जाती है और समर में ज़्यादा हो जाती है। So due to the longer duration of sunlight trees grow faster in summer. So इसी चीज़ को देखते हुए उन्होंने बोला गया है कि जो, जो समर में जो ट्रीज़ की जो ग्रोथ होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इस पॉइंट को आप याद रखना, ये एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है पॉइंट्स के फॉर्म में। देन इसके अलावा प्रेसिपिटेशन भी एक अच्छा रोल प्ले करती है। प्रेसिपिटेशन में जहाँ बारिश ज़्यादा होती है। So in India almost the entire rainfall is brought in by the advancing south west monsoon, जो कि जून से लेकर सितंबर के बीच में होता है। एडवांसिंग मतलब जब मानसून जब अप, अपने इंडिया में जब आता है सो उसको एडवांसिंग मानसून बोलते हैं, जो जून से लेकर सितंबर के बीच में होता है। And then the retreating retreating north east monsoon, जो मतलब जब मानसून जाता है तो उसको रिट्रीटिंग मानसून बोलते हैं या विड्रॉल मानसून बोलते हैं, जो चैप्टर नंबर फोर में क्लाइमेट वाले चैप्टर में पढ़ाया हुआ था, आप उसको देख सकते हैं। So area of heavy rainfall है मोर डेंस वेजिटेशन। सो जहाँ रेनफॉल ज़्यादा हैवी होगी तो वहाँ पर जो वेजिटेशन होगी वो काफ़ी डेंस होगी as well compare to the areas of less rainfall. तो कंपेयर किया जाए जहाँ लेस, जहाँ लेस रेनफॉल है और जहाँ हैवी रेनफॉल है तो यहाँ की जो वेजिटेशन है वो काफ़ी, मतलब वो वहाँ की वेजिटेशन कैसी होगी, वहाँ की वेजिटेशन काफ़ी डेंस होगी इन कंपेयर जहाँ पर लेस रेन रेनफॉल होगी। सो यहाँ पे यहाँ की वेजिटेशन काफ़ी कम होगी, यहाँ पर ज़्यादा होगी। तो ये इसमें इस पॉइंट में बताया गया।
देन अब इसमें फॉरेस्ट के बारे में बताया गया है, तो फॉरेस्ट कैसे हो, सो इसमें वो कि हैव यू एवर थॉट्स हो तो सो फॉरेस्ट में बोला कि forest are the renewable source of and play a major role in the enhancing the quality of environment. मतलब इसमें होता है कि फॉरेस्ट जो फॉरेस्ट है वो एक रिन्यूएबल सोर्स भी है, रिसोर्स है, बिकॉज फॉरेस्ट से वुड सप्लाई होता है, वाटर है, बाकी अलग काफ़ी और भी चीज़ें हैं। सो एक रिन्यूएबल सोर्स का तरह काम करता है and also play a major role in enhancing the quality of environment. और जो जो इन्वायरमेंट की जो क्वालिटी है और जो पॉल्यूशन उसको और ज़्यादा इन्हेंस करता है। सो जितना ज़्यादा फॉरेस्ट होगा उतना ही ज़्यादा पॉल्यूशन कम होगा, बिकॉज वहाँ से वो कार्बन डाइऑक्साइड उतनी कम उसको वहाँ से होगी और ज़्यादा इन्हेंस करेगा इन्वायरमेंट को। So they modify local climate. So वो मतलब इसका क्या रोल होता है, वो लोकल क्लाइमेट को मॉडिफाई करता है, करता है। देन कंट्रोल सॉइल इरोजन, जो सॉइल इरोजन होता है वो कम होता है, जहाँ फॉरेस्ट, जहाँ, जहाँ पेड़ पौधे ज़्यादा होंगे तो वहाँ सॉइल इरोजन, इरोजन इतना नहीं होगा। देन रेगुलेट स्ट्रीम फ्लो, और स्ट्रीम फ्लो है उसको रेगुलेट करता है, मतलब जितनी ज़्यादा ट्री उतनी उतना कम स्ट्रीम फ्लो होगा, बिकॉज वहाँ की जो सॉइल होगी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होगी, इतनी जल्दी नहीं वो ख़त्म हिलेगी। देन इसके अलावा support a variety of industry, मतलब कुछ टाइप की इंडस्ट्री उनको सपोर्ट करेगा। देन जो वुड इंडस्ट्री हो गया। Then provide a livelihood for many community, और जो कुछ कम्युनिटीज़ हैं जो उन फॉरेस्ट के ऊपर डिपेंड होती हैं उनको एज ए लाइवलीहुड प्रोवाइड करता है। Then offer panoramic and scenic view, और जो कुछ अच्छे खासे जो व्यूज़ होते हैं, सीनरी होती हैं, उनको वो प्रोवाइड करता है। Also they control wind force and temperature and cause rain. जो इसके अलावा वो विंड फोर्स को भी कंट्रोल करता है, देन जो टेम्परेचर है वो, वो भी थोड़ा कंट्रोल करता है, इफेक्ट करता है, और जो रेन्स है उसकी उस वो भी उसके द्वारा होती हैं। सो इस, इस पॉइंट में ये बताया गया है। देन इसके अलावा they provide humus to the soil and shelter to the wild life, और वो सॉइल को ह्यूमस प्रोवाइड करता है और जो वाइल्ड लाइफ जो होती है वहाँ के जो जानवर होते हैं उनको एज ए शेल्टर प्रोवाइड करता है। ऑल्सो इंडियाज नेचुरल वेजिटेशन जो है undergone many changes due to several factor. जो इंडिया की जो वेजिटेशन है वो काफ़ी सेवरल फैक्टर की मतलब काफ़ी फैक्टर्स की वजह से कुछ चेंजेस आए हैं, as such as like growing demand for cultivated land, जो कल्टिवेटेड लैंड की जो डिमांड है वो ज़्यादा और इंक्रीज होने लगे। देन डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्री और माइनिंग, और जो इंडस्ट्री और माइनिंग की जो डेवलपमेंट है उस चीज़ की वजह से भी जो फॉरेस्ट के ऊपर काफ़ी इफेक्ट पड़ा है। देन अर्बनाइजेशन ज़्यादा होने लगा है। Then over grazing of pasture, जो मतलब जो जानवर होते हैं, जो गाय या बकरी है, जो और जो शाकाहारी जो होते हैं वो, वो उनकी ज़्यादा ओवर ग्रेजिंग मतलब ज़्यादा वो घास फूस या जो पत्ते वगैरह खाते हैं, तो उस चीज़ की वजह से उसके ऊपर फॉरेस्ट के ऊपर थोड़ा इफेक्ट पड़ने लगा है।
देन इसके अलावा the vegetation cover of India is large part part is no more natural in the real sense. So real sense में देखा जो, जो, जो रियल सेंस में देखा जाए तो वेजिटेशन कवर है जो इंडिया में वो नेचुरल नहीं है, बिकॉज अब वो जो वेजिटेशन है वो अब ह्यूमन के द्वारा लगाया जा रहा है। तो इसी चीज़ को बोला है कि वो नो मोर, उसमें कोई नेचुरल नहीं है। Then except in some inaccessible region, जो इनएक्सेसिबल रीजन में है, लाइक जो हिमालयस हो गए, इनएक्सेसिबल रीजन मतलब जहाँ पर ह्यूमन की इंटरफेस बहुत कम है, ना के बराबर। तो लाइक वो एरिया कौन से हो, वो हिमालयस हो गया, द हिली रीजन हो गया सेंट्रल इंडिया का, देन मरुस्थली रीजन हो गया। Then vegetation in most of the area has been modified at some place, मतलब वहाँ पर मॉडिफाइड हो गई है कुछ सम प्लेसेस में, और रिप्लेस्ड ऑल्सो और रिप्लेस और डिग्रेडेड बाय ह्यूमन ऑक्यूपेंसी। सो इसमें बताया गया कि ह्यूमन की वजह से वहाँ पर मॉडिफाइड, मॉडिफिकेशन स्टार्ट होने लगी है, या जो या जो उनको रिप्लेस कर दिया गया या डिग्रेड कर दिया, मतलब वहाँ पर और टाइप के ट्रीज को वहाँ पर लाया गया है, लाइक और ह्यूमन की ऑक्यूपेंसी ज़्यादा होने लगी, तो इसमें यह बताया गया है। देन इसके अलावा कोई एक फैक्ट है कि according to the Indian data state of forest report 2011, मतलब जो स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट है इंडिया की 2011 के हिसाब से 2011 में फॉरेस्ट जो कवर था इंडिया में वो कितना था, 21.5%, मतलब 21.5% फॉरेस्ट कवर था पूरे इंडिया में। ये 2011 की रिपोर्ट है। 2019 की रिपोर्ट जो रिसेंट रिपोर्ट है उसके बारे में भी बताऊंगा, बट ये 2011 की रिपोर्ट से आप थोड़ा कंपैरिजन ठीक से करना, इससे पता चलेगा कि इंडिया में 2011 से दो हज़ार ग्यारह से लेकर 2019 के बीच तक कितना फॉरेस्ट कवर इंक्रीज हुआ है। सो, ये भी 2011 का डेटा है, उसमें ये चार्ट में 2013 से लेकर 14 का इसमें डेटा दे रखा है, तो कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा है। सो, ये है, इसमें एरिया दे रखा है, वो परसेंटेज के हिसाब से दे रखा है। सो, सो ये जो नागालैंड वाला एरिया है, तो नागालैंड वाला एरिया के परसेंटेज के हिसाब से आप देखें तो वहाँ पर परसेंट, वो फॉरेस्ट का परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है। उसके बाद है, उसके बाद कौन सा स्टेट है, उसके बाद लक्षद्वीप, तो उसके बाद है लक्षद्वीप, देन, देन ये है अंडमान एंड निकोबार। सो अंडमान निकोबार, ये है, ये सॉरी ये कौन सा, ये मिजोरम, सॉरी लक, वो नागालैंड, सॉरी ये मिजोरम, देन लक्षद्वीप, ये अंडमान निकोबार आइलैंड। ये परसेंटेज के टर्म में उनका एरिया देखा तो ज़्यादा है। देन यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश। सो ऐसा कोई मेजर स्टेट्स नहीं है उस टाइम में। देन अब इसके बाद, अब इसके बाद 2019 की रिपोर्ट देखी जाए तो अब कितना डिफरेंस आया। सो 2019 के हिसाब से पहले तो ये देखो जो फॉरेस्ट जो रिपोर्ट है India state of forest report, वो एक बाई एनुअल पब्लिकेशन, मतलब 2 साल में एक बार आती है। सो, और इसको फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया जो है वो इस, ये इसको पब्लिकेशन, पब्लिक, मतलब उसको पब्लिश करता है, जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन है, किसके अंडर है, ministry of environment forest and climate change के अंदर है forest survey of India. So the I S F R access the forest, उसकी क्या इसका मेन जो वर्क है क्या है, वो फॉरेस्ट जो ट्री कवर है, जो फॉरेस्ट है, जो बैम्बू रिसोर्सेज है, या जो कार्बन स्टॉक है, या जो फॉरेस्ट फायर है, उसको मतलब उसको इसकी स्टडी करता है, उसके बारे में बताता है। सो द अब इसमें देखा जाए जो टोटल फॉरेस्ट कवर है जो कंट्री का, वो इन टर्म्स कितना है, सात लाख बारह हज़ार दो सौ उनचास स्क्वायर किलोमीटर है। और परसेंटेज में देखा जाए twenty one point six seven percent है पूरे टोटल एरिया का, इंडिया का। और दो हज़ार ग्यारह में ग्यारह में कितना है, ट्वेंटी वन पॉइंट जीरो, एक सेकेंड, हाँ twenty one point zero five. तो वो अब ये इंक्रीज़ हुआ है, तो इससे पता चल जाएगा जो पहले twenty one point zero five था अब कितना हुआ है, twenty one point six seven है, मतलब ये एरिया इंक्रीज़ हुआ है। सो बट इसमें एक चीज़ भी याद रखना कि गवर्नमेंट ने कुछ जो क्या बोलते हैं परिभाषा जो होती हैं, डेफिनेशन, वो कुछ चेंज की है ट्री कवर्स की, तो उसमें ये भी याद रखना। तो इस हिसाब से देखा जाए तो फॉरेस्ट कवर अपना इंडिया में इंक्रीज हुआ है इन कंपेयर 2011 से कंपेयर करें 2017 के उस 2019 के डेटा से, तो वो इंक्रीज हुआ है। तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन फॉरेस्ट कवर स्टेट के हिसाब से देखा जाए, फॉरेस्ट कवर अब एरिया वाइज देखा जाए तो सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर उड़ीसा और महाराष्ट्र, ये एरिया वाइज देखा है। अब परसेंटेज वाइज देखा जाए तो मिजोरम आज भी सबसे ज़्यादा है, उसके अलावा फिर ये अरुणाचल प्रदेश, फिर मेघालय, जहाँ पहले लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार था तो अब वो नहीं है, मिजोरम अभी भी फर्स्ट पर है, बट उसके बाद है अरुणाचल प्रदेश, देन मेघालय। तो इस चीज़ को आप याद रखना। अब देखते हैं टाइप्स ऑफ वेजिटेशन, मतलब वेजिटेशन कितने टाइप की होती है, सो मतलब फॉरेस्ट कितने टाइप के हो गए। सो इनसे देखा जाए तो फॉरेस्ट पांच पाँच टाइप के हो गए, tropical evergreen forest, tropical deciduous forest, tropical thorn forest and scrubs उनको बोला जाए, then mountain forest, then mangrove forest. तो ये इस हिसाब से उनको डिवाइड किया गया। सो, इस पिक्स में आपको पता चल जाएगा तो पूरे इंडिया में इन फॉरेस्ट को कैसे डिवाइड किया है। तो इसमें टाइप दे रखे हैं, तो ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है तो इस कलर से देखा तो जो वेस्टर्न घाट वाला एरिया हो गया, या थोड़ा ये ईस्टर्न घाट हो गया, या जो उड़ीसा और वेस्ट बंगाल वाला एरिया, देन ये नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया, तो इनको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट दे बोला गया। और ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट इंडिया में सबसे ज़्यादा है, तो इस पॉइंट को भी आप याद रखना। ये जो पूरा एरिया है ये यहाँ से ये ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट है, इस चीज़ को आप याद रखना। Then this is mountain forest, मतलब यहाँ माउंटेन है तो यहाँ पर ये जितना भी अरुणाचल अरुणाचल वाला एरिया हो गया, या जे एंड के या उत्तराखंड या हिमाचल प्रदेश, ये माउंटेन फॉरेस्ट है। देन इसके बाद और सॉरी सॉरी इसके बाद ट्रॉपिकल जो एवरग्रीन फॉरेस्ट जो वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट है, ये लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार भी ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में आता है, तो इस चीज़ को भी याद रखना है कुछ ये। देन इसके बाद मैंग्रोव फॉरेस्ट, तो जो मैंग्रोव मतलब जो वेस्ट बंगाल वाला जो एरिया है वो मैंग्रोव फॉरेस्ट के अंडर आता है। देन ये उड़ीसा वाला ये थोड़ा एरिया और है, तो इसको भी याद रखना mangrove forest. Then tropical thorn forest, thorn forest हो गया ये राजस्थान वाला, कुछ some parts of Gujarat, then ये यहाँ पर आंध्र प्रदेश, और कर्नाटका, तो ये इसको ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट बोला गया, तो इस चीज़ को आप याद रखना। अब इसको थोड़ा डिटेल्स में देखते हैं ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में। सो, बोला गया है कि these forest are restricted to heavy rainfall, मतलब ये फॉरेस्ट वहाँ पर होते हैं जहाँ हैवी रेनफॉल होती है। So heavy rainfall areas like Western Ghat वाला हो गया, लक्षद्वीप हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, ये अपर पार्ट ऑफ असम हो गया, तमिलनाडु कोस्ट हो गया। तमिलनाडु कोस्ट मतलब ईस्टर्न घाट वाला एरिया उसको बोला है। तो इन एरिया में ही ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलेगा। So they are at their best area having more than 200, मतलब 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल वहाँ पर होती है with a short dry season, और वहाँ पर ड्राई सीजन काफ़ी कम होता है और शॉर्ट मतलब उनका टाइम पीरियड काफ़ी शॉर्ट होता है। इसी वजह से वो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, एवर मतलब इस नाम से ही पता चल रहा है वो एवरग्रीन फॉरेस्ट है, पूरे साल वहाँ पर फॉरेस्ट होती है, फॉरेस्ट होता है। So the tree reach great height, और वहाँ पर जो ट्रीज की जो हाइट होती है 60 मीटर या उससे भी ज़्यादा होती है। So since the region is warm and wet throughout the year, so वहाँ का जो एरिया है वार्म मतलब थोड़ा गर्म रहता है और वेट थ्रू आउट द मतलब पूरी साल गर्म रहता है और वेट भी रहता है because of the rains. Then it has luxurious vegetation of all kind, वहाँ पर जो वेजिटेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है, आलिशान है, लाइक ट्रीज होंगे, स्क्रब श्रब्स होंगे, creepers, giving it multi layered structure. तो वहाँ पर जो वेजिटेशन है काफ़ी अच्छी है, इसी वजह से उसको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट बोला गया है। देन इसके अलावा there is no definite time for trees to set their leaves, तो वहाँ पर कोई ऐसा कोई डेफिनेट टाइम नहीं है कुछ जो ट्रीज, जो ट्रीज की जो लीव्स को उनको सेट करने का। So as a such these forest appear green all the year. So इसी वजह से वहाँ का जो फॉरेस्ट कवर है, जो फॉरेस्ट है वो हमेशा पूरे साल ग्रीन रहता है। सो सम, और इसके अलावा some of the commercially important trees है वहाँ पर होते हैं, लाइक कौन कौन से होते हैं commercially important trees, so ebony, then mahogany, then rosewood, then rubber and chin, cinchona trees. तो ये कमर्शियली इंपोर्टेंट ट्रीज हैं, इन ना, इनका नाम भी याद रख लीजिए, ये डायरेक्टली एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं। देन इसके अलावा वहाँ कुछ जानवर भी मिलते हैं उस फॉरेस्ट में, लाइक एलिफेंट हो गया, monkey, then lemur, then deer. तो ये एनिमल भी उस उन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। इसके अलावा वन हॉर्न राइनोसोरस जो होता है, गेंडा जो एक सींग का, are found in the jungle of Assam. जो असम के जंगल में ये वन हॉर्न राइनो पाया जाता है, और इसके अलावा वेस्ट बंगाल में भी, बट अभी हाल फिलहाल में अब रिसेंटली देखा जाए तो असम में ज़्यादा मिलते हैं वन हॉर्न राइनो। इसके अलावा beside the animal plenty of the birds and bats, sloth, scorpion and snail are found in this area. इसके अलावा बर्ड्स भी होती हैं, बैट्स भी होती हैं, स्नेल भी होती हैं, स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियंस भी इन एरिया, इन जंगल्स में, इन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं।
ये एक पिक्चर है, कार्टून पिक्चर, तो इसमें पता चल जाएगा कितना फॉरेस्ट कवर और कितना डेंस फॉरेस्ट होता है। तो इतने और ये एकदम हाइट होती है ऑलमोस्ट सिक्सटी और या उससे अबव भी होती है इनकी हाइट। देन यहाँ पर एकदम कैनोपी काफ़ी ज़्यादा होती है। इसमें बताया गया कि ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हो, one point height maximum sixty metre, evergreen layer, canopy ज़्यादा होती है, यंग ट्रीज होते हैं, फाइव मीटर श्रब लेयर। तो इसमें इस पिक्चर में थोड़ा बताया गया। देन इसके बाद ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट। सो अब ट्रॉपिकल एवरग्रीन के बाद ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट से थोड़ा वन ले वन लेवल कम होता है, मतलब ये भी होता है लेकिन उससे एक लेवल कम। So these are the most wide spread forest in the India. So India में देखा जाए सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कौन सा मिलेगा, tropical deciduous forest. So they are also called monsoon forest. तो इसको मानसून फॉरेस्ट बोलते हैं because spread over the region, because ये पूरे इंडिया के ऑलमोस्ट काफ़ी ज़्यादा एरिया में फैला हुआ है। स्मॉल मतलब spread over the region receiving rainfall between, और इस कितनी रेनफॉल कितनी रिसीव करता है, 200 सेंटीमीटर से लेके 70 सेंटीमीटर तक के बीच में ये एरिया, ये फॉरेस्ट रेनफॉल रिसीव करता है। इसके अलावा trees of this forest type shed their leaves for about six to eight month weeks in dry summer. तो ड्राई समर में छः से आठ महीने के बीच में ये इनकी जो फॉरेस्ट की जो लीव है वो शेड करती हैं। तो इस चीज़ को आप याद रखना। Then on the basis of the availability of the water, अब वाटर की अवेलेबिलिटी और के बेसिस पे देखा जाए so these forest are further divided, मतलब इन फॉरेस्ट को जो डिसीडियस फॉरेस्ट को डिवाइड किया गया लाइक मॉइस्ट और ड्राई फॉरेस्ट, मतलब अगर वहाँ पर पानी ज़्यादा है तो उसको मॉइस्ट बोला गया है और जहाँ पर पानी कम है उसको ड्राई डिसीडियस फॉरेस्ट में डिवाइड किया गया। So the former is found in the area receiving rainfall, मतलब और उन एरियाज में 200 से लेकर 100 सेंटीमीटर के बीच में रेनफॉल रिसीव होती है, मतलब होती है बारिश। So these forest exist therefore, तो उनकी एरिया बताया कि ये जो फॉरेस्ट हैं वो like eastern part of country, country के ईस्टर्न पार्ट में लाइक नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया में ज़्यादा होंगे, लाइक नॉर्थ ईस्टर्न हो गया, कुछ हिमालय का जो फुटहोल्स है नीचे वाला एरिया, हिमालय के नीचे वाला एरिया, वहाँ पर ये ज़्यादा मिलेंगे फॉरेस्ट। झारखंड हो गया, वेस्ट उड़ीसा हो गया, छत्तीसगढ़ या ईस्टर्न स्लोप ऑफ वेस्टर्न का, मतलब वेस्टर्न घाट का जो ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पर भी ये फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे। तो इस चीज़ को आप याद रखना, इनसे एरिया डिवाइड हो जाएगा। इसके अलावा teak is the most dominant species of the forest, और इस फॉरेस्ट का जो टीक है, जो टीक ट्री है वो काफ़ी मोस्ट डोमिनेंट स्पीसीज है, वो काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है। देन बैम्बूज, साल, शीशम, सैंडलवुड, खैर, कुसुम, Arjun, mulberry are the other commercial important species. और ये जितनी स्पीसीज बताई गई मैंने, ये सारी कमर्शियली इंपॉर्टेंट स्पीसीज हैं, तो इस चीज़ को आप याद रखना। ये एक कार्टून पिक्चर है ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट की, इस टाइप के ट्रीज होते हैं वहाँ पर।
देन इसके अलावा dry the dry deciduous forest हो जो होता है वो वहाँ पर जो रेनफॉल होती है वो सौ से लेके सत्तर सेंटीमीटर के बीच में होती सत्तर सेंटीमीटर के बीच में वहाँ पर रेनफॉल होती है। और so these forest are found in the rain part rain part मतलब ये एरिया कहाँ पर होता है, जो लाइक पेनिनसुलर जो प्लेटू होता है वहाँ पर मिलेंगे। देन बिहार का जो प्लेन एरिया वहाँ पर, देन यूपी का जो प्लेन एरिया वहाँ पर ये देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दे आर ओपन स्ट्रेच, उनका जो स्ट्रेच है वो काफ़ी ज़्यादा ओपन रहता है, इन विच टीक, साल और पीपल और नीम ग्रो, नीम जो के पेड़ हैं वो ज़्यादा देखने को मिलेंगे इन फॉरेस्ट में। इसके अलावा a large part of this region has been clear for the cultivation, और इसका जो काफ़ी ज़्यादा बड़ा एरिया वो कल्टीवेशन के लिए और सम पार्ट जो ग्रेजिंग के लिए यूज़ किया जाता है। इनके अलावा in these forest the common animals मिलने को देखें, उनमें कॉमन एनिमल्स कौन से होंगे, लायन हो गया, टाइगर हो गया, पिग, डियर, एलिफेंट, ये कॉमन एनिमल होंगे। सो इन इन फॉरेस्ट में देखने को मिलेंगे। देन इसके अलावा a huge variety of birds, lizard, snakes and tortoise are also found. इनके अलावा बर्ड्स भी मिलेंगे देखने को, लिजार्ड भी देखने को मिलेंगे, स्नेक्स भी देखने को मिलेंगे, टॉर्टोइज भी देखने को मिलेंगे। सो इस मतलब इसके इन जितना ये बड़ा फॉरेस्ट है उससे ज़्यादा इसमें वैरायटीज ऑफ एनिमल स्पीसीज देखने को मिलेंगी। तो इस चीज़ को भी आप माइंड में याद रखना। इसके अलावा दे, नेक्स्ट देखते हैं द थॉर्न फॉरेस्ट या स्क्रब जिसको बोलते हैं। सो इन इन रीजन में बारिश तो काफ़ी कम होती है, लाइक सत्तर सेंटीमीटर या उससे भी कम इन रीजन में, इन फॉरेस्ट में बारिश हो, कम होती है। इसके अलावा जो इसका जो नेचुरल वेजिटेशन है या वो एकदम लाइक थॉर्नी ट्रीज होती हैं या बुशेज होते हैं, मतलब बिकॉज मतलब लैक ऑफ द वाटर की वजह से, पानी कम होने की वजह से उनकी जो पत्तियाँ होती हैं वो काफ़ी नुकीली होती हैं या कुछ छोटी सी होती हैं पानी की कमी की वजह से। So this type of vegetation is found the north western part of country, मतलब जो कंट्री का देखा जाए ये नॉर्थ, मतलब ये नॉर्थ हो गया, साउथ और ये ईस्ट और ये वेस्ट, तो नॉर्थ वेस्ट ने बोला तो इस वाले एरिया में देखा जाए, देखने को मिला, लाइक गुजरात वाला एरिया हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, तो ये नॉर्थ वेस्ट वाला एरिया में देख, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट एरिया के ज़्यादातर देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ को आप याद रखना। इसके अलावा एकेसियन या पाम, यूफोरबियंस या cactus are the main plant, और मतलब इन फॉरेस्ट में ये स्पीसीज मेन मेनली प्लांट्स हैं, मेन स्पीसीज हैं इस फॉरेस्ट में। इसके अलावा trees are scattered and have long roots, और ट्रीज हैं वो काफ़ी मतलब अलग अलग एकदम दूर दूर जगह पर देखने को यहाँ पर मिलेंगे, दूर दूर जगह पर, तो स्कैटर्ड हो रखे हैं एंड हैविंग लॉन्ग रूट्स। सो इनकी जो रूट्स हैं वो काफ़ी बड़ी होती हैं और काफ़ी डीप तक पेनिट्रेट करती रहती है, बिकॉज वो इस वजह से पेनिट्रेट करती हैं इतनी दूर तक, वो पानी को मतलब जो वाटर है उसको उसकी उनकी सर्चिंग के लिए जाती हैं, तो इस चीज़ की वजह से वो काफ़ी दूर तक उनकी जड़ जड़ें ज़मीन के अंदर होती हैं। टू गेट मॉइस्चर, मॉइस्चर ढूंढती हैं, पानी मॉइस्चर मतलब वहीं से ही उनको पानी मिलेगा। So the stems are the succulent and the conserve water, और जो उनका स्टम हुआ था वो एकदम सकुलेंट की वे में वो वर्क करता है और जो पानी है उसमें उनके अंदर पानी भी कंजर्व होता है। तो इसमें ये बताया। इसके अलावा लीव्स आर मोस्टली थिक, उनकी जो लीव्स हैं वो थिक थिक होती हैं and small to minimise evaporation, और काफ़ी स्मॉल भी होती हैं और थिक होती हैं ताकि जो एवापोरेशन का जो है वो काफ़ी कम हो, एवापोरेशन का जो प्रोसेस है वो काफ़ी कम हो। इसके अलावा these forest give way to thorn forest and scrub in arid region. So इसकी वजह से वहाँ पर फॉरेस्ट जो है काफ़ी थॉर्न फॉरेस्ट देखने को मिलेगा, स्क्रब देखने को मिलेगा अराइड एरियाज में। सो इनमें जो कॉमन एनिमल देखने को क्या उनसे मिलेंगे, रैट हो गया, mice, rabbits, fox, wolf, tiger, lion, wild ass, horses, camel, ये एनिमल इन फॉरेस्ट में ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। सो, इस तरह के होते हैं। तो इनकी पत्तियां भी काफ़ी कम होगी, किसी की लंबी होगी तो इनकी जड़ें भी काफ़ी दूर तक जाती हैं, बिकॉज ये ऐसा एरिया है यहाँ पर बारिश कम होती है। तो बारिश कम होती है तो इनकी जड़ें दूर तक, दूर दूर तक देती हैं ताकि उनको पानी मिले। और यहाँ कुछ ये कैक्टस भी देखने को मिले, स्क्रब्स हो गए ये, तो इसमें बताएं। सो इन्हीं को बोलते हैं थॉर्न फॉरेस्ट एंड स्क्रब्स। अब आ गया माउंटेन फॉरेस्ट। सो माउंटेन नाम से पता चल रहा है माउंटेनियस होंगे, तो माउंटेनियस में ये माउंटेन्स के रीजन में उन एरियाज में ये फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे। So in mountainous area the decrease in temperature, so temperature decrease की वजह से इन और टेम्परेचर जब कब गिरेगा, जब हम और ज़्यादा लैटिट्यूड पर चढ़ेंगे। सो जैसे हम अपना लैटिट्यूड ज़्यादा इंक्रीज होगा तो वहाँ का जो टेम्परेचर वो उतना ही डिक्रीज होता है। So leads to corresponding the change in the natural. और जैसे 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 हम अपना एरिया चेंज करते हैं तो ऐसे ऐसे वहाँ पर नेचुरल वेजिटेशन है वो भी चेंज होती जाएगी, बिकॉज उस, उस टेम्परेचर, उस वेजिटेशन, उस सॉइल के हिसाब से वेजिटेशन भी चेंज होती जाती है। So as such there is a succession of the natural vegetation belts in the same order as we have see from the tropical to tundra. तो सक्सेशन जो वेजिटेशन का बताया गया है ट्रॉपिकल टू टुंड्रा के बारे में, तो ऐसे वो चेंजेस देखने को मिलेंगे, वो सक्सेशन होता रहेगा नेचुरल वेजिटेशन का by we see from the tropical to tundra region. So the wet temperature, the wet temperate type of forest are found in between the height of 1000 to 2000 meter. और जो वेट टेम्परेट फॉरेस्ट है उस टाइप का जो फॉरेस्ट कहाँ देखने को मिलेगा, कितने हाइट पर देखने को मिलेगा, 1000 से लेकर 2000 मीटर की हाइट पर wet temperate type of forest देखने को मिलेगा। देन इसके अलावा एवरग्रीन ब्रॉड लीफ जो होती है ट्रीज सच एज लाइक ओक हो गया या चेस्टनट्स हो गई या ब्रॉडमैन, वो देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा ये इनका जो हाइट हो 1500 लेकर 3000 के बीच, 3000 मीटर के बीच में ये टेम्परेट फॉरेस्ट जो कंटेनिंग कॉनिफर जो ट्रीज, मतलब जितनी जितनी हाइट पर जाते हैं वो, वो वेजिटेशन और ज़्यादा चेंज होती है। सो टेम्परेट फॉरेस्ट कंटेनिंग जो वहाँ के जो टेम्परेट फॉरेस्ट वो क्या, क्या किस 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 टाइप के ट्रीज को कंटेन करके चले गया, वहाँ पर जो मिलना है लाइक कॉनिफरस ट्रीज हो गया, लाइक उसमें कौन से होते हैं, पाइन हो गया, देवदार हो गया, सिल्वर फिर, स्प्रूस, सिदार एंड ऐसे ट्रीज वहाँ पर देखने को मिलेंगे।
इसके अलावा these forest cover mostly the southern slopes of the Himalaya. और ये जो कवर मिले फॉरेस्ट कवर कहाँ मिलेगा? हिमालय के सदर्न स्लोप पर। सो, मतलब हिमालय का जो फुट हिल्स है उसके थोड़ा ही ऊपर चढ़ेंगे, जब तक लमसम तीन हज़ार मीटर की हाइट पर आ जाएँगे तो ये फॉरेस्ट देखने को मिलेगा हिमालय के सदर्न स्लोप से। So place having high altitude in southern and north east India. So in so southern India plus जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया, वहाँ पर जो हाई एल्टीट्यूड पर जो देखने को ये फॉरेस्ट मिलेगा। इसके अलावा at higher elevation, higher elevation पर temperate grassland are common. So जब जितना भी हम हाई एल्टीट्यूड पर या हाई एलिवेशन पर जाएँगे तो वहाँ पर ऐसे टेम्परेट ग्लास देख ग्रासलैंड देखने को काफ़ी कॉमन होंगे। So at high altitude generally more than, अब और ज़्यादा हाइट पर जाने छत्तीस सौ मीटर हो गया almost. So above the civil sea level से छत्तीस सौ metre. So temperate forest are grassland giving way to the alpine vegetation. तो छत्तीस सौ मीटर्स के बाद वो अल्पाइन वेजिटेशन देखने को मिलेंगे उस ग्रासलैंड या टेम्परेट फॉरेस्ट में। देन इसके अलावा वहाँ पर और silver fir, junipers, pines, birches are common trees होंगे वहाँ उस फॉरेस्ट में। However they get progressively stunted as they approach the snow line. उनकी जो एग्रेसिव जो, जो होते हैं, जो दे प्रोग्रेसिवली स्टंट, स्टंटेड होते हैं, बिकॉज इस जो इस, इस स्नो, स्नो जो वहाँ पर स्नो ज़्यादा पड़ती है तो उस स्नो लाइन की वजह से ज़्यादा देखने को नहीं देखेंगे। सो, इसके अलावा ultimately through shrubs and scrubs they merge into the alpine grassland. इन वजह से वो अल्पाइन ग्रासलैंड में मर्ज हो जाते हैं। इसके अलावा these are the use extensively for grazing by nomadic tribes. जो नोमैडिक ट्राइब्स है वो उनकी वजह से उनके साथ जो वहाँ पर हैं वो ग्रेजिंग करते हैं। उसमें कुछ ट्राइब्स भी पाए लाइक नोमैडिक ट्राइब्स हो जिनको बोलते हैं, लाइक गुज्जर हो गए या बकरवाल्स हो गए, तो उनके सब उनके पास जो एनिमल्स होते हैं वो काफ़ी एक्सटेंसिव यूज तरीके से ग्रेजिंग कराते हैं, तो वहाँ से उन पर भी इफेक्ट पड़ता है। So so at higher altitude mosses and lichens from the part of the tundra vegetation. तो हायर एल्टीट्यूड में ये मॉजेस लिचन भी मिलते हैं, उनका पार्ट होता है टुंड्रा वेजिटेशन का। So the common elements found, वहाँ पर कौन से कॉमन एलिमेंट्स होंगे, एनिमल्स होंगे वहाँ फॉर्म मिलेंगे, लाइक कश्मीरी स्टैग हो गया, स्पॉटेड डियर हो गया, वाइल्ड सीप हो गया, जैक रैबिट या तिब्बतन एंटीलोप हो गया, याक हो गया, स्नो लेपर्ड हो गया, स्क्वायरल हो गया, शैगी हॉर्न या wild ibex, bear, rare, red panda, sheep, goat और थिक हेयर वाले ये ऐसे जानवर मिलेंगे जो इन वहाँ की स्नो को, वहाँ की ठंडक को वो बर्दाश्त कर सके, वहाँ को वो उसका एक्सपीरियंस कर सके। इसी तरह के वैसे वहाँ की वेजिटेशन भी चेंज होगी, वहाँ की वेजिटेशन के अलावा वहाँ के जो एनिमल स्पीशीज हैं वो भी चेंज होते जाएँगे। तो इसमें ये बताया गया। सो इस कार्टून पिक्चर में वहाँ के जो ट्रीज़ के बारे में बताया गया ऐसा ऐसे उनके कोनी, कोनी वाले होंगे, मतलब बिकॉज ऑफ द वहाँ पर जो स्नो पड़ती है तो इस वजह से हायर एल्टीट्यूड पर ऐसे मिलेंगे, प्लस थोड़ा और कम एल्टीट्यूड पर ये होंगे तो ऐसे थोड़ा और चेंज होते आएँगे। तो इसमें बताया तो इनको बोला गया माउंटेन फॉरेस्ट, इसमें देखो।
इसके बाद है मैंग्रोव फॉरेस्ट। तो इनकी वेजिटेशन और ज़्यादा अलग है। सो ये कौन से होता है? So mangrove tidal forest are found in the areas, जो ऐसे मैंग्रोव फॉरेस्ट है वो किस एरिया में मिलेंगे? लाइक जो कोस्टल एरियाज होंगे, जो कोस्ट एरिया जो इन्फ्लुएंस होंगे, जो टाइड्स आएंगे या वाटर एरिया वाले होंगे, वहाँ पर ये मैंग्रोव टाइडल फॉरेस्ट में देखने को मिलेंगे। लाइक वहाँ पर मड और silt get accumulated on such coast, और इन कोस्टल पर मड और सिल्ट ज़्यादा देखने को मिलेंगे। So dense mangroves are the common varieties with roots of the plant submerged under the water. So वहाँ पर डेंस मैंग्रोव्स देखने को मिलेंगे जिनकी जो, जो रूट्स हैं वो पानी के अंदर सबमर्ज होंगी। सो डेल्टा, जो गंगा का जो डेल्टा है, देन महानदी का डेल्टा, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, वहाँ पर ये ऐसी काफ़ी सारी वेजिटेशन देखने को मिलेंगे। तो इस इनको याद रखना, गंगा के भी महानदी, कृष्णा, गोदावरी और कावेरी, यहाँ पर ये वैसी मैंग्रोव वेजिटेशन देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो गंगा ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है, सुंदरी ट्रीज आर फाउंड, सो वहाँ पर सुंदरी ट्रीज मिलेंगे गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा के पास में। देन विच जो कि क्या प्रोवाइड करते हैं, हार्ड टिम्बर, हार्ड टिम्बर या हार्ड वुड वहाँ पर ये प्रोवाइड करते हैं। Then palm, coconut, coir, agar E T C also grow in some parts of delta, और ये चीज़ें भी कोकोनट पाम भी उन एरिया में भी, उन डेल्टा के पार्ट्स में, मतलब वहाँ डेल्टास के जो और जो रीजन है वहाँ पर ये चीज़ें भी ग्रो होती हैं। इसके अलावा royal Bengal tiger, royal Bengal tiger जो कि फेमस एनिमल है इन फॉरेस्ट का, तो इस चीज़ को भी याद रखना है, रॉयल बंगाल टाइगर इस रीजन में ज़्यादा देखने को मिलेंगे। इसके अलावा टर्टल्स हो गए, क्रोकोडाइल्स हो गए, घड़ियाल, स्नेक्स, वहाँ पर ये सब जानवर भी, ये सब स्पीसीज भी देखने को मिलेंगे इन फॉरेस्ट में। सो इस तरह के ये हो, सॉरी, सो इस तरह की ये होते हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट होते हैं। तो इनकी जो जड़ होती हैं वो पानी में सबमर्ज होती हैं, तो उन्हीं को बोलते हैं मैंग्रोव फॉरेस्ट। ऐसे काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे। तो इनकी जो रूट्स हैं वो पानी में सबमर्ज होंगी, देखने को मिलेंगी। अब इसके अलावा कुछ मेडिसिनल प्लांट्स भी होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा उनकी जो वैल्यू होती है इन मेडिकल साइंस में काफ़ी ज़्यादा होती है। So India is known for its herbs and species for the ancient time. So India की जो नो इमेज है वो काफ़ी हर्ब्स के लिए या जो अपने स्पाइसेस के लिए जो एंशिएंट टाइम से ही काफ़ी फेमस है इंडिया अपनी इसमें इस इमेज के लिए। So sometimes 2000 plants have been describe in Ayurveda, मतलब इन आयुर्वेदा में 2000 से ज़्यादा ऐसे प्लांट्स ऐसे डिस्क्राइब हैं जिनकी रे-, उन, जिनको एज ए मेडिसिनल के यूज़ में काफ़ी यूज़ किया जाता है regularly. At the 500, at least 500 are regular use. उन 2000 में से 500 सौ एटलीस्ट ऐसे 500 हैं जो रेगुलर यूज़ में लाए जाते हैं, उन्हीं को ही मेडिसिनल प्लांट्स बोलते हैं बिकॉज उनका मेडिकल पर्पज से काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। सो वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन जिसको रेड लिस्ट में आता है हैज़ नेम्ड 52 मेडिसिनल प्लांट, उन्होंने ऐसे 352 मेडिकल प्लांट्स हैं और उनमें से 52 ऐसे हैं जो क्रिटिकली थ्रेटेंड है एंड उसके अलावा 49 ऐसे इंडेंजर, इंडेंजर है, तो उनको ऐसे लिस्ट में डाला। So the common use plants in India are, तो इसमें मैंने लिस्ट, इसमें लिस्ट दे रखी है जो कॉमन, काफ़ी कॉमन है, लाइक सर्बाकंदा, सर्पगंधा इसमें इसका नाम है। सो इसको किसमें, किस डिसीज में, किसमें इसका यूज़ होता है, लाइक उसमें use to treat blood cancer, blood pressure, sorry cancer नहीं, ब्लड प्रेशर में इसका यूज़ होता है और it found only in the India, और ये सिर्फ इंडिया में ही मिलता है। इसके अलावा जामुन हो गया, तो the juice from the ripe fruit is use to prepare vinegar, तो इसमें विनेगर के यूज़ में ये विनेगर प्रिपेयर करने में इसका यूज़ होता है, which is carminative and diuretic and has a digestive properties. So जो भी डाइजेस्टिव प्रॉपर्टी, जो जिसकी भी, जिसको भी डाइजेस्टिव का कोई भी प्रॉब्लम होती है वो इसके लिए काफ़ी अच्छा होता है। So the powder of the seed is use for controlling diabetes, और इसका जो पाउडर है उसको किसमें यूज करता है, डायबिटीज़ कंट्रोल करने के लिए इसका इसके पाउडर का भी यूज़ किया जाता है। इसके अलावा अर्जुन, इसका जो फ्रेश जूस है, इसके पत्तियों का, लीव्स का, is cure for earache, earache के क्योर में इसका यूज़ किया जाता है। It also use for regulate blood pressure, और ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करने के लिए इस अर्जुन का यूज़ किया जाता है, इस मेडिसिन प्लांट का। देन इसके अलावा बबूल, बबूल का काफ़ी यूज़ किया था बिकॉज इसकी जो लीव्स हैं, इसकी जो पत्तियां हैं, उसमें किसके लिए यूज़ करते हैं, आई सोर्स के लिए। सो आइज़ के क्योर के लिए इनका, इनकी पत्तियों का यूज़ होता है। और its gum is use for a tonic, और इसको गम्स है इसको एज ए टॉनिक की तरह यूज़ किया जाता है। देन इसके अलावा नीम, जो कि एक हाई एंटीबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं, उसका यूज़ करता है। देन इसके अलावा तुलसी, इसको एज ए कफ, या जब कफ होता है या कोल्ड होता है तो इसकी पत्तियों का यूज़ करते हैं तुलसी का। देन इसके अलावा कचनर, जो कि इसका यूज़ होता है अस्थमा और अल्सर में इसका यूज़ किया जाता है। So the buds and the roots are good for digestive problem, और इसके जब डाइजेस्टिव प्रॉब्लम होती है तो इसके बड्स और रूट्स का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो इसमें बताएंगे ये सारे मेडिसिनल प्लांट्स हैं, तो इन चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा वाइल्ड लाइफ के बारे में इसमें बताया गया है। सो वाइल्ड लाइफ के बारे में देखें तो like flora, India is also rich in fauna. Flora means animal वाला है, तो फोना मीन्स सॉरी फ्लोरा जो प्लांट्स वाला हो गया, फ्लोरा वाला हो गया, तो फोना एनिमल वाला। सो जैसे फ्लोरा में जैसे वैसे हिसाब से India also rich in fauna, fauna के इस चीज़ में भी इंडिया काफ़ी रिच है। So it has approximate 90,000 animal species. So ऐसे देखा जाए तो इंडिया में लगभग 90,000 एनिमल स्पीसीज देखने को मिलती हैं। सो द कंट्री है अबाउट ट्वेंटी, कंट्री है अबाउट 2,000 स्पीसीज ऑफ बर्ड्स, और उसी हिसाब से अभी कंट्री में 2000 से ज़्यादा स्पीसीज बर्ड्स की हैं। और they constitute around 30% of the world total. और वर्ल्ड की जो टोटल देखा जाए तो इंडिया कितना, कितना है, 30% अपने अंदर कंस्टिट्यूट करता है, मतलब इतनी इंडिया में पाई जाती हैं।
इसके अलावा देयर आर ट्वेंटी थाउजेंड मतलब two thousand five hundred forty six species हैं जो कि फिशेज की होती हैं। देन इसके अलावा which account for nearly twelve percent of the world stock. So world के उसमें देखा जाए तो इंडिया में ऐसे ट्वेल्व परसेंट पूरे वर्ल्ड का ट्वेल्व परसेंट इंडिया में पाया जाता है। और it also share is between two five to eight percent of the world's amphibian world की जो एम्फीबियन टोटल में देखा जाए तो इंडिया में फाइव टू एट परसेंट मिलता है। रेप्टाइल जिसमें मैमल्स सारे मिलते हैं। Then the elephant are the most majestic animal among the mammal. So इनमें देखा जाए तो एलिफेंट काफ़ी इंटेलिजेंट एकदम एनिमल होता है। So they are found in the hot wet forest of the Assam. और ये कहाँ मिला जाता है, कहाँ मिलता है ज़्यादातर असम के वेट फॉरेस्ट में, then Karnataka, then Kerala. So Karnataka, Kerala, Assam, इनमें यहाँ पर एनिमल्स देखने को, वो सॉरी एलिफेंट देखने को मिलेगा। इसके बाद one horn rhinoceros are other animal which are which live in swampy marshy land of Assam and West Bengal. जैसे मैं बताया कि जो वन हॉर्न राइनो वो असम और बंगाल के एरिया में देखने को मिलेगा। इसके अलावा arid areas of Rann of Kutch and Thar desert are the habitat of the wild ass. और जो रन ऑफ कच्छ और जो थार डेजर्ट का जो एरिया, वहाँ पर वाइल्ड आस और कैमल जो ऊँट है वो वहाँ पर देखने को मिलेंगे। और जो इंडियन बिजन है या नील गाय या चौसिंगा या फोर हॉर्न एंटीलोप है या गजेल हो गया या डिफरेंट इसके टाइप की different types of species of deer जो हिरन है वो देखने को मिलेंगी इन, इन एरियाज में, रन ऑफ कच्छ और डेजर्ट में। Are the some other animals found in the India. It also several species in monkey. और वहाँ के इसके अलावा इंडिया में मंकीज और भी काफ़ी सारी स्पीसीज देखने को मिलेंगी और वहाँ पर इंडिया में मिलती हैं। Also India is the only country in the world that has both tiger and lion. और इंडिया पूरे वर्ल्ड में ऐसा कंट्री है जहाँ पर टाइगर और लायंस दोनों ही मिलते हैं। और द नेचुरल हैबिटेट और इंडिया लायन की नेचुरल हैबिटेट से देखा तो वो गिर फॉरेस्ट है जो कि गुजरात में है। और टाइगर का देखा है तो नेचुरल, नेचुरल वेजिटेशन कहाँ पर है, वो मिलता है मोस्टली मध्य प्रदेश में, सुंदरबंस में और वेस्ट बंगाल और हिमालय रीजन में, तो वहाँ पर टाइगर देखने को मिला। और लेपर्ड जो है वो भी इंडिया में देखने को मिलेगा जो कि कैट फैमिली का एक मेंबर है, या पार्ट उसको बोलेंगे, वहाँ से वो बिलोंग करता है। इसके अलावा they are important among the animals of prey, because ये जो एनिमल्स है वो प्रे फैमिली के हैं, ये जो उसकी प्रे है जो शिकारी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और ऑल्सो ये प्ले करते हैं फूड चेन में भी। इसके अलावा the Himalaya harbour a hardy range of animal which survive in extreme cold. जो हिमालय हार्बर है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम कोल्ड की सिचुएशन में भी सर्वाइव कर सकता है। इसके अलावा लद्दाख का जो फ्रीजिंग हाई एल्टीट्यूड है वहाँ पर भी काफ़ी सारे याक देखने को मिलेंगे। The shaggy horn wild ox भी देखने को मिलेंगी। उसके बाद one tone the Tibetan antelope या भरल जो कि ब्लू शिप जिसको बोलते हैं वहाँ भी देखने को मिलेंगी। वाइल्ड शीप हो गया या कियांग जो कि तिब्बतन वाइल्ड एस होता है वो भी सब चीज़ें वहाँ लद्दाख के उस एक्सट्रीम कंडीशन जो विंटर कंडीशन वहाँ यहाँ पर ये देखने को मिलेंगे। इसके अलावा further more the ibex, bear, snow leopard and the red rare red panda वहाँ पर ही ये सब एनिमल्स वहाँ पर भी देखने को मिलेंगे on the found certain pockets, मतलब अलग अलग पैचेस में, मतलब अलग अलग लैंड में वहाँ पर देखने को मिलेंगे, इतना कॉमन नहीं होंगे ये। इसके अलावा in the rivers, lakes and coastal area turtles, crocodiles, gharial are found. जो रिवर्स हैं या जो लेक्स या जो कोस्टल एरिया वहाँ पर टर्टल्स, क्रोकोडाइल और घड़ियाल देखने को मिलेंगे। Latter is only the representative of the variety of crocodile found in the world today. जो वर्ल्ड की जो क्रोकोडाइल की जो वैरायटी है वो अभी पूरा इंडिया, वो पूरे वर्ल्ड में सिर्फ अभी हम रिप्रेजेंट करते हैं। इसके अलावा बर्ड लाइफ इन इंडिया, जो इंडिया की जो बर्ड लाइफ है वो काफ़ी अच्छी है, बिकॉज वहाँ पर काफ़ी नंबर ऑफ, मतलब गुड नंबर ऑफ संख्या में ये बर्ड लाइफ देखने को मिलेंगे, like peacock, pheasantry, duck, parakeets, cranes, pigeon, ये सब, ये सब बर्ड्स वहाँ देखने को मिलेंगे। और the sum of birds inhabiting the forest and the wetlands of the country, ये सब, ये सारी बर्ड्स इंडिया में देखने को मिलेंगी वेटलैंड में या ऐसे फॉरेस्ट में। तो we selected our crops from biodiverse environment like from reserve of edible plants, मतलब जो एडिबल जो रिजर्व प्लांट्स हैं उनका अलग अलग यूज़ है अपने बायोडाइवर्स एनवायरनमेंट है। लाइक इसके अलावा we also experimented the selected many medicinal plants. तो मेडिसिनल प्लांट्स हैं उनका हम यूज़ करते लगते हैं या उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट भी करने, करते रहते हैं ताकि उनका जो मेडिसिनल जो यूज है और ज़्यादा इंक्रीज और, और उनके ज़्यादा और ज़्यादा पता चले। इसके अलावा जो एनिमल्स हैं were selected for a large stock provided by nature as milch animal, like जो एनिमल्स हैं उनका हम यूज़ करते हैं, लाइक वैसे सामान ढोने लाइक ऐसे इनमें बोला गया। Also they also provide as a draught, power, transportation, meat, eggs. तो इनका यूज़ बताएगा कि हम कैसे जानवर प्लस उनका जो वेजिटेशन उनका यूज़ करते रहते हैं। So the fish provide nutritive food है, जो फिश है वो फिश का भी वो जो न्यूट्रिटिव या न्यूट्रिटिव फूड है वो प्रोवाइड करते हैं। लाइक इसके अलावा many insect help in the pollination, मतलब कुछ इंसेक्ट ऐसे हैं जो पॉलिनेशन में काफ़ी हमारा यूज़ करते हैं of like crops and fruit trees में, exerting biological controls in such insect are harmful. कुछ अच्छे भी हैं कुछ हार्मफुल भी हैं। And every species has a role to play in ecosystem, मतलब हर स्पीसीज का इकोसिस्टम में एक कुछ रोल है जो वो लोग वो रोल वो प्ले करते हैं। So hence conservation is essential. So conservation बोला है कि जो कंजर्वेशन है वो काफ़ी एसेंशियल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। As seen mention earlier due to excessive exploitation, मतलब इसमें बोला है कि एक्सेसिव एक्सप्लॉयटेशन की वजह से plant and animal resources by the human being the ecosystem has been disturb. So ये जो ह्यूमन का जो एक्सप्लॉयटेशन का जो नेचर है वो एक ज़्यादा एक्सेसिव होने की वजह से तो जो इकोसिस्टम है, जो एनिमल्स हैं, जो प्लांट्स हैं, उसका जो इकोसिस्टम है वो थोड़ा डिस्टर्ब देखने को देखा गया। So about 1300 plant species are endanger. तो इसमें बोला गया जो 1300 की प्लांट स्पीसीज हैं 1300 के लगभग वो इंडेंजर में, और 20 स्पीसीज वो अब तक एक्सटिंक्ट हो चुकी है, मतलब अब उनका कोई भी नाम, नामो निशान नहीं है इंडिया में।
And quite a few animals species are also endangered. और ऐसे ही स्पीसीज में, एनिमल की स्पीसीज में देखा है जाए वो भी इंडेंजर्ड है and some have the become extinct. और उनमें से कुछ तो ऐसी हैं जो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, मतलब अब उनकी कोई भी मतलब वो ऐसी ही नहीं है जो इंडिया में मिले, तो बिल्कुल एक्सटिंक्ट हो गई है। तो इसमें ये बताया गया है कि due to the excessive exploitation of the humans. इसके अलावा the main cause for the major threat to the nature are hunting. और इसके अलावा एक और मेजर कॉज दे रखी है जो है हंटिंग करते हैं। So greedy hunter for the commercial purpose, और कुछ ग्रीडी हंटर ऐसे होते हैं जिसको जो कमर्शियल पर्पज़ की वजह से हंटिंग करते हैं। और इसके अलावा जो पॉल्यूशन है due to the chemical and industrial waste waste और एसिड डिपॉजिट्स हैं। सो जो पॉल्यूशन होता है लाइक जो केमिकल पॉल्यूशन हो गया या जो इंडस्ट्रियल वेस्ट हो गया, या एसिड डिपॉजिट हो गया, इंट्रोडक्शन ऑफ एलियन स्पीसीज, या जो एलियन स्पीसीज होती है मतलब ऐसी स्पीसीज जो किसी दूसरी स्पीसीज को उगने नहीं देती, तो उनको, उनको जो ग्रो नहीं होने देती वहाँ के जो लोकल स्पीसीज है, तो उस स्पीसीज को एलियन स्पीसीज बोला गया है। इसके अलावा रेकलेस कटिंग होने लगी इंडस्ट्रियल पर्पज की वजह से, कमर्शियल यूज की वजह से of the forest to bring land under cultivation या हैबिटेशन में लाया जाए, are also responsible for the imbalance. So इन कारणों की वजह से इस वहाँ की जो इकोसिस्टम वहाँ का जो फॉरेस्ट है वो इम्बेलेंस होने लगा है। So to protect the flora and fauna of the country the government has taken many step. So जो कंट्री जो कंट्री है, जो इंडिया का जो फ्लोरा है, जो फौना है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो हमारी जो गवर्नमेंट है, इंडियन गवर्नमेंट, उसने काफ़ी सारे स्टेप ले गए हैं। सो, जैसे ही काफ़ी सारे इसमें like government on save to vulture task, जो वल्चर है उनका रोल भी काफ़ी अच्छा होता है इकोसिस्टम को मैनेज करने के लिए, बैलेंस करने के लिए। सो, सो उसके ऊपर भी गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे स्टेप लिए हैं। अगर आप वल्चर के ऊपर वीडियो देखना चाहें, वल्चर, वल्चर के टास्क के ऊपर, तो वल्चर के टास्क के ऊपर वीडियो है अपने UPSC Library में, तो आप उसको चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसके अलावा टाइगर प्रोटेक्शन में भी गवर्नमेंट ने काफ़ी अच्छा रोल प्ले किया है। सो टाइगर्स डाइंग सेंसर जो वो कम है, तो उनकी जो अभी प्रेजेंट में देखा जाए तो टाइगर की जो नंबर नहीं है वो काफ़ी इंक्रीज हुए हैं। Rhino killed for horn, so rhino जो की जो किलिंग होती है उसके सब सींग की वजह से, तो उसके उनके ऊपर भी गवर्नमेंट ने प्रोग्राम इनिशिएट किए हैं, लाइक सी बी मतलब ये ऐसा काफ़ी सारे स्टेप गवर्नमेंट अभी ले रही है। इनमें से देखा जाए तो आ, इसमें और देखें तो 18 biosphere reserve have been set up in the country. So अभी के हिसाब, अभी के टाइम पे कंट्री में एटीन अठारह बायो रिजर्व हैं इंडिया में जो फ्लोरा और फौना को प्रोटेक्ट करते हैं। इनमें से जो 10 हैं उनमें लाइक सुंदरबन हो गए, Nanda Devi, gulf of Mannar, Nilgiri, Nokrek, great Nicobar, Manas, Simlipal, Pachmarhi, अचनाक, अचना कमर एंड अमरकंटक, ये उनमें से ही कुछ हैं जो have been included in the world network of the biosphere, जो कि वर्ल्ड नेटवर्क जो है बायोस्फीयर का, बायोस्फीयर रिजर्व का, वो इनमें से ही एक हैं। इसके अलावा जो फाइनेंशियल और जो टेक्निक असिस्टेंट है वो प्रोवाइड कर रही है अपनी government to many botanical garden है जो गवर्नमेंट ने प्रोवाइड, जो इस्टेब्लिश किए हैं सिंस 1992 से, ये इसमें बताया गया है। देन इसके अलावा कुछ प्रोजेक्ट हैं जो काफ़ी स्पेसिफिक उन्हीं एनिमल्स के लाइक प्रोजेक्ट टाइगर होगा, सो स्पेसिफिक से टाइगर के, टाइगर की संख्या को बढ़ाने के लिए लाइक प्रोजेक्ट राइनो हो गया तो राइनो की संख्या को बढ़ाने के लिए प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हो गया, तो उसके स्पेशली उन पर्टिकुलर एक स्पीसीज को भी प्रोजेक्ट किया गवर्नमेंट ने, तो उनके, उनके नंबर को इंक्रीज करने का। So and many other eco development project have been introduce. So और भी ऐसे काफ़ी सारे इको डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जो इंट्रोड्यूस किए हुए हैं गवर्नमेंट ने। इसके अलावा 103 national park, 535 wild life sanctuary and zoological garden are set up to take care of the natural heritage. जो अपना जो नेचुरल हेरिटेज है उसको टेक केयर करने के लिए ये national park, wild life sanctuary और जूलॉजिकल गार्डन है वो सेटअप किए हैं गवर्नमेंट के द्वारा। इसके अलावा all of us, all of us must realise that the importance of the natural ecosystem for own survival, मतलब अपने खुद के सर्वाइवल के लिए हमें रियलाइज़ करना पड़ेगा जो इनकी जो नेचुरल जो इकोसिस्टम है उसकी इंपॉर्टेंस कितनी है। So it is possible if indiscriminate destruction, जो अभी डिस्ट्रक्शन जो हो रहा है इनडिस्क्रिमिनेट, मतलब उनको एकदम इनडिस्क्रिमिनेट जो है उसका जो डिस्ट्रक्शन हो रहा है वो पॉसिबल हो सकता है, उसको हम रोक सकें, इमीडिएट एंड उसका या उसका जो इमीडिएट एंड है वो कर सकें। सो इसमें देखें। देन इसके, इसके अलावा इस पिक में देखेंगे जो मैं बताया जो बायोस्फीयर हो गया या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, बर्ड सेंचुरी हो गया या नेशनल पार्क हो गया, तो इस पिक में बताया गया है। सो यहाँ पर ये डच्चिंगम है, ये नेशनल पार्क है, ये राजाजी हो गया, ये national park, Dudhwa national park, ये सरिस्का, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, ये किलाद हो गया, ये नेशनल पार्क हो गया, ये रणथंभौर, ये नेशनल पार्क है। तो इनकी जो लोकेशन बताई गई है। सो दक्षिण जे एन के में हो गया, सरिस्का ये किलादी हो, ये राजस्थान में हो गया, तो ये संजय गांधी महाराष्ट्र में, ये गिर नेशनल पार्क गुजरात में, तो इनकी लोकेशन बताई हुई है। तो आप इसको पॉज करके एक बार इस ढंग से देख सकते हैं। काजीरंगा हो गया असम में हो गया, मानस असम में हो गया, तो ये सब इनकी लोकेशन बताएंगे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज यूपीएससी और जो अदर स्टेट पीसीएस हैं वो डायरेक्टली लोकेशन से ही डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। देन इसके अलावा जो माइग्रेटरी बर्ड भी हैं, बिकॉज ये इंडिया में तो नहीं रहती बट ये माइग्रेट करती रहती है इंडिया से कभी अलग कंट्री में, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। सो माइग्रेटरी बर्ड कौन सी होती हैं? Some of the wetland of the India are popular with migratory bird. ना कुछ ऐसे वेटलैंड है जो माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, लाइक वो because during the winter bird such as a Siberian crane हो गया come in the large number. So सर्दियों के टाइम में जो साइबेरियन क्रेन है वो काफ़ी बड़े नंबर में, काफ़ी बड़ी संख्या में आते हैं। ये साइबेरियन क्रेन हो गया।
So one such place favour with the birds is the Rann of the Kutch. जो रन ऑफ कच्छ है वो काफ़ी फेमस प्लेस है इन बर्ड्स के लिए। So at a place where the desert merge with the sea, जो वो कौन सा प्लेस जहाँ सी डेजर्ट से मर्ज करता है, मर्ज होता है। Flamingo with their brilliant pink flame come in the thousands of the to build nest and mounts from the salty and mud and raise their young ones. So ऐसे बताया कि जो वहाँ जो पक्षी जो आते हैं वहाँ पर अपना नेस्ट बनाते हैं, वहाँ पर जो, जो यंग वन है मतलब जो नए जो होते हैं वहाँ पर ग्रो होते हैं। So it is one of the among many extraordinary sign sites in the country. It is not a rich animal heritage of the ours. So इसमें ये बताया गया जो रन ऑफ कच्छ है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी रिच है, इसमें ये बताया गया है। सो, आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more update. धन्यवाद।